ए आई अगले पांच सालों में ये हर जॉब को खत्म करने वाला है। वीडियो एडिटर के कैरियर्स को खत्म करने वाला है। Video editor, photo editor, graphic designers, music बनाने वाले म्यूजिशियंस की जॉब खतरे में हो जाएगी। नौकरियां बिल्कुल खत्म हो जाएंगी सिर्फ और सिर्फ ए आई की वजह से। आखिर क्या है ये ए आई और कैसे ये लाखों लोगों की जॉब को खतरे में डाल रहा है, आइए जानते हैं ए आई के बारे में आज के इस वीडियो में। सबसे पहले जानते हैं कि ए आई का मतलब क्या है। ए आई की फुल फॉर्म होती है artificial intelligence, एक ऐसी मशीन जो इंसानों की तरह काम करती है। दो हज़ार तेईस से ही लोग ए आई का यूज करने लग गए हैं। आज आपको कोई फोटो एडिट करना हो या फिर कोई वीडियो एडिट करना हो, सिर्फ पांच मिनट में आप उसको कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ ए आई की मदद से। आज स्टूडेंट्स अपने प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए ए आई की हेल्प लेते हैं। आज आपको कोई ग्राफिक डिजाइन करना है, फोटो एडिट करना है, कोई वीडियो एडिट करना है या फिर कोई गाना बनाना है, तो आपको सिर्फ गाने के लिरिक्स देने होंगे। ए आई आपको पूरा का पूरा गाना बनाकर दे लेगा और उस वीडियो को एडिट भी कुछ ही सेकंड्स में कर देगा। घर बैठ के अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो ए आई की मदद से कुछ ही महीनों में आप करोड़पति बन सकते हैं। कैसे पैसा कमाया जाता है, कैसे बड़ा इंसान बना जाता है, सिर्फ ये कीवर्ड ए आई को देने हैं और वो आपको पूरा सोल्यूशन बता देगा। मार्वल जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज ए आई का यूज कर रही हैं अपनी मूवीज बनाने के लिए, और अमेजन जैसी बड़ी कंपनी ने कहा है कि वो ए आई का यूज करेंगी बड़ी बड़ी बुक्स लिखने में। तो इस हिसाब से देखा जाए तो राइटर्स का कैरियर बिल्कुल खत्म हो जाएगा और logo designer, photo designer, video editor का कैरियर तो यूं ही खत्म हो रहे हैं, क्योंकि ये सब चीजें तो ए आई सिर्फ कुछ ही सेकंड्स में कर रहा है। अगर ऐसे ही ए आई बढ़ता गया तो लाखों लोगों की नहीं बल्कि करोड़ों लोगों की जॉब्स खत्म हो जाएंगी। और इसीलिए एलोन मस्क ने कहा है कि अब ए आई को बंद कर दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये ए आई ऐसे ही चलता रहा तो करोड़ों लोग यूं ही बर्बाद हो जाएंगे। अब ए आई की मदद से सब कुछ बदलने वाला है। अगले कुछ सालों में टीचर स्टूडेंट्स को समझाने के लिए ए आई का यूज करेंगे। अब तो आप समझ ही गए होंगे कि ए आई इंसान से ज्यादा पावरफुल और बुद्धिमान है। ए आई का यूज करके आजकल लोग डीप फेक वीडियोस बना रहे हैं। ए आई की मदद से जो डीप फेक वीडियोस बन रहे हैं उनमें यह पहचानना मुश्किल है कि फेक वीडियोस कौन से हैं और रियल में कौन से हैं। ए आई की वजह से प्राइवेसी और प्रोटेक्शन पे भी काफी ज्यादा असर पड़ता है। फ्यूचर में जो हमारा डाटा होगा वो सेफ नहीं रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ए आई को भी इंसान के दिमाग ने ही बनाया है। ये तो बात थी उस ए आई की जो हमारे फोन, कंप्यूटर, लैपटॉप वगैरह के अंदर छुपा हुआ है। लेकिन क्या हो अगर ये ए आई रियलिटी में आ जाए, अगर ये ए ai robots के साथ मिला दिया जाए, तब तो ये artificial intelligence ए आई पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा पावरफुल हो जाएंगे, क्योंकि फिर सबसे ज्यादा शक्ति इन्हीं के पास होगी और सबसे ज्यादा दिमाग भी इन्हीं के पास होगा। और मशीन से बने होने की वजह से इन्हें खाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी और ना ही सोने की जरूरत पड़ेगी। और लोहे से बनने की वजह से इन्हें मारने पर भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर ऐसा हो गया तो दुनिया में बहुत कुछ हो सकता है, बहुत कुछ। और आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे ए आई हैं जो कि बिल्कुल इंसानों की तरह दिखते हैं और इंसानों की तरह काम भी करते हैं। तो कहीं ऐसा ना हो कि दुनिया की सबसे पावरफुल चीज इंसान का दिमाग कुछ ऐसा क्रिएट करके अपनी ही दुनिया को खत्म कर दे। अगर ऐसा ना भी हुआ लेकिन फिर भी ए आई से ही काम करवाए जाएंगे और ये भी इंसान के दिमाग के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल होगा। ऐसा करने से इंसान का दिमाग कमजोर हो जाएगा और इंसान अनहेल्दी भी हो जाएगा और उसके बाद होगा विनाश, एंड ऑफ the world. तो दोस्तों, आज के इस खतरनाक वीडियो को बनाने के मतलब को समझना बहुत जरूरी है और लोगों को जागरूक करना चाहिए और इससे बचने के लिए हमारे पास गाइडलाइंस और रेगुलेशंस होनी चाहिए और साथ ही इंफॉर्मेशन बढ़ानी होगी ताकि लोग डीप फेक वीडियो से बच सकें। इसीलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके फैला दो अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर। आपने ये वीडियो एंड तक देखा है तो कमेंट में एंड लिख दो ताकि मुझे भी पता चले कि कौन आज ए आई के बारे में जानना चाहता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ऐसे ही वीडियो मैं डालता रहता हूँ। बाय।